हेलो वरिवन, स्वागत आप सभी का आपके अपनी यूटीब चैनल पर इक्षा हाल्ट 247 में दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं, जैसे से सीजिल को टार्विट करने के लिए 70 दिनों के माश्टर प्लान पर हम लोग चले हैं अभी तक 22 दिनों का सिड्यूल आ चुका है और आज 23 वा दिन है, बीच में तिवहार के कारण, होली के कारण जो सिड्यूल था वो नहीं आ रहा था, लेकिन अब तिवहार भी बीच चुका है तो अब आगे क्या, अब भी तिवहार ही मनाना है, मस्ती करना है, या फिर एक्जाम को ध्यान में रखते हुए अपनी पढ़ाई को पेस करना है दोस्तों, अगर आप अभी भी इस उधेड़ बून में हैं कि JSC है, JSC क्या ही एक्जाम लेगी और इस चीज को लेकर के आप थोड़ा सा डिले कर देते हैं या फिर छोड़ देते हैं, आलस आ जाता है मन में कि क्या ही एक्जाम लेगा JSC तो आप इस उधेड़ भून से निकलिए, आप अपना करतवे किजिए, हमारे हाथ में जो है हम वही करेंगे और बहुत सिद्दत से करेंगे दोस्तों अगर एक्जाम होता है, एक्जाम तो होगा ही, 99% chances है कि एक्जाम होगा, अगर होगा तो हम से हमारा एक सीट जाना नहीं चाहिए इस बार दोस्तों 23 दिनों का, जो 22 दिनों का schedule आया है, इसमें हम लोगों ने history quality biology को cover कर लिया अब जो है आगे का module में क्या हम लोग करने वाले हैं, किस प्रकार से करेंगे, और कुछ subject को add करेंगे, आपके लिए हम क्या करेंगे, जिससे की आसानी हो जाए, preparation करने में, तयारी करने में, और पक्का हम लोगों का तयार, तयारी हो जाए तो हम भी आपके लिए कुछ करेंगे, आपको भी करना होगा, क्योंकि दोस्तों हम केवल support करेंगे, लेकिन अपना ही जैसे की यहाँ पर लिखा हुआ है, खुद ही थाम लो हाथों में पत्वार, दोस्तों कोई आपके लिए कुछ नहीं करेगा, आपको थोड़ा सा support, help करे दोस्तों एक पंक्तिया है कुछ जैसे की बैठ जाओ सपनों के नाव में, मौके की ना तलास करो, दोस्तों आपको जो बनना है, अधिकारी बनना है, जो आपको एक्जाम क्रैक करना है, अभी और कुछ सीट्स जो होंगे जैसे सीजेल में सायद ऐड होंगे, तो हमें एक अ अभी से लग जाईए, और अभी तक जो 22 दिनों का सिड्डूल में जो भी कुछ हुआ है, अगर आपने किया है, नहीं किया है, कोई बात नहीं, उस दिनों को उतना हम आपको रिविजन कराएंगे, आगे बात करेंगे, आगे देखते हैं, खुद ही थामलो हातों में पतव कुछ मुझे दे देगा, ऐसा नहीं होने वाला है, तो आपको अपने मांजी का इंतिजार नहीं करना होगा, अपना मांजी आपको खुद बनना होगा, पलट सकती है नाव की तकदीर, गोते खाना सीखलो, सपने बुनना सीखलो, दोस्तों आपका जो नाव रुपी जो जी सीखलो, अब नदी के साथ बहना सीखलो, डुबना नहीं तैरना सीखलो, भवर में फसी सपनों की नाव, अब पतवार चलाना सीखलो, सपने बुनना सीखलो, तो दोस्तों अपने सपनों की उडान आपको खुद उड़ना होगा, और अपना काम खुद से करना होगा, कोई म फेर्स भी साथ ही साथ चल रहा है तो ये GS का कुछ टॉपिक्स है इसको किस प्रकार से कवर करें सर 22 दिनों का जो उधर सिड़्ू लाया उसको हमने कवर नहीं किया है अब क्या करेंगे अब confusion है या फिर हमें depression हो रहा है आगे किस प्रकार से करेंगे तो आप बिल्कुल निश question कर लेंगे और test लगा लेंगे mock test 20-25-30 mock test कर लेंगे लगभग 20 mock test कर लेंगे तो आपका तयारी जो है वो दम पुकता हो जाएगा लेकिन जो है पूरा सिद्दत के साथ हमारे साथ बने रहना होगा अगर आप सिद्दत के साथ चाहते हैं कि इस वार हमें एक seat चाहिए तो ह हमारे साथ बिल्कूल बने रहे हैं दोस्तों हम आपके साथ लगातार बने हुए हैं आपको motivate भी करते रहेंगे अभी इसके बाद किस प्रकार से आगे की रननीती होगी उस पर मैं आपको विडियो दूँगा दोस्तों आज जी एस टॉपिक में हम लोग जगरफी, economics, physics, जा लोग बात करेंगे, आज स्टार्ट करेंगे वर्ल्ड जगरफी से और वर्ल्ड जगरफी में आपको universe पढ़ना है, ब्रमांड पढ़ना है, आपके पास जो भी बुक है, आपके पास जो भी संसाधन है, उस संसाधन का आप 100% यूज कीजिए, अगर आपके पास बुक नही है कि अलग-अलग बुक से पढ़े, आपके पास जो भी बुक है, उसको बहुत अच्छे तरीके से एक एक लाइम को स्कैन किजिए, समझ करके पढ़िए, इसके questions लगाईए, और previous question करेंगे, set लगाएंगे, box test देंगे, सब पुछ करेंगे, जो एक exam को crack करने के लिए, जो तरह से sufficient होगा, world geography में ब्रमांड देखना है, crown और NCRT सार संकलन से दोनों से देख लिजिए, अगर आपके वल topic यहाँ पर देखें, उसके बाद आप किसी भी बुक से कर सकते हैं, crown से किजिए, NCRT सार संकलन से किजिए, दोनों से किजिए, कोई बात नहीं, आपके पास lucent ह भी अब आप कर सकते हैं, economics में main characteristics of Indian economy, यानि कि भारती आर्थविस्ता के प्रमुकलक्चन, दोस्तों, economics एक ऐसा subject है, जिसमें लोग फसते हैं, बच्चे economics को छोड़ करके चले जाते हैं, तो अगर आप economics बुक से नहीं कर रहे हैं, तो हम आपको economics का एक बहुत ही अच्छा compilation, economics में क्या पढ़ना होता है, कुछ static topic होता है, जैसे कि inflation है, unemployment, poverty, budget, budgetary system, taxation system in India, financial market, banking किस प्रकार का है, demand supply, जो five year plan है, economy का प्रकार, तो ये सब कुछ static topic है economics के, उसको कर लेने हैं, और बाद में economics करेंट के साथ चलता है, जैसे अभी budget में क्या है, जारकंड में budget आया, इंडिया में budget आया, union budget, उसके बाद economics survey है, और भी बहुत से कुछ जो reports होते हैं, वो सारे के सारे index होते हैं, सब economics के अंदर आते हैं, world bank हमारे लिए क्या कर रही है, तो ये एक current affairs का topic है, तो current affairs हम लोग जब साथ साथ कर रहे हैं, करेंगे budget वगेरा, तो उधर से हो जाएगा, economics का जो static पाला part है, ठीक है, जो कि आपको economics में उसका knowledge होना चाहिए, national income किस परकार से निकालते है, GDP, GNP, NNP क्या होता है, ये सब कुछ आपको हम अपने channel के माध्यम से बहुत अच्छा content, दोस्तों आपके साथ हम कोई किसी भी परकार का छल नहीं करेंगे, आपके भविश्य के साथ खिलवार नहीं करेंगे, आप अगर economics जो यहाँ पर कराया जा रहा है, उसको अगर आप करते हैं, तो आपका economics का preparation पूरा पक्का हो जाएगा, economics के जो भी topic यहाँ पर कराया जाएगे, सब कुछ बहुत अच्छा compilation के साथ, बहुत सारे sources का निचोड है उसमें, तो आप उसे prefer कर सकते हैं, consider कर सकते हैं, economics को पढ़ने के लिए, आप चैनल के playlist में जाएगे, economics वहाँ पर कराया जा रहा है, और पूरा syllabus कराएंगे, economics का कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, वहीं से आप पढ़ सकते हैं, अगर आप crown, list, NCRT, list से नहीं पढ़ना चाहते हैं, आपको समझ में न आप से वादा होगा इस बार, physics में आज units and dimension करेंगे, आप units measurement जो पहला topic है physics का, आप किसी भी बुक से करे, crown से करे, NCRT, सार संकलन से करे, lucent से करे, या फिर crown, NCRT, सार संकलन, दोनों को मिला करके करे, अगर आपके पास time है, नहीं तो, physics का भी जो crown का, हम जैसे कि अभी biology चल और आपके लिए जो बीडियोज है biology का cover करके, physics सब कुछ यहां पर कराएंगे, तो अगर आपके पास अभी जो भी बुक है, उसको उससे measurement units देखिए, और आज का यही topic है, geography, economics और physics में, जहारखंड में, आज आपको उडांस बुक से, जहारखंड की कला संस्क्रिती में, ज पूरे जहारखंड में, किसी भी YouTube चानल पर जाएए, जहारखंड जीके का इस प्रकार का जो content है, आपको जो मैं content देता हूँ, जब content बना करके देने की जरूरत होती है, जैसे कि जहारखंड जोगरफी है, उसका बहुत सारा resources है, उससे ले करके निचोड एक आपको हम provide करा रहे हैं, उसके बाद जो है कि उसको map के थूरू, जहारखंड का जोगरफी बिना map के मानचित पर अगर नहीं पढ़ेंगे, तो आपको समझ में नहीं आएगा जोगरफी एक ऐसा topic है, एक ऐसा subject है, तो आपको जहारखंड का जो जोगरफी है, वो भी चल रहा है, आप उसे जरूर देखिए, क्योंकि अगर आप उसे देखते हैं, उसके बाद question लगाएगे, तो आपके सारे के सारे question लगेगे और आपके दिमाग में वो fit हो जाएगा, तो यहां से जो भी आपको कराया जा रहा है, उलान book से जहारखंड history करा दिया गया है, आप उसको जाकर के देखिए, आपको पूरा याद हो जाएगा, उसको complete कर लिजे, history हो गया, जहारखंड जो गरफी चल रहा है, और जो आप इधर से कलायवम संस्कृति है, इसे कर लिजे, हम बाद में, जो बुक से कराने के लिए होगा, जैसे उलान से direct कराना है, तो उलान पढ़ा दिये, ठ चिक है, और उसके बाद जो है, उडान बुक से, जो history है, वो cover कराया जा चुका है, आप अगर नहीं देखें, तो जाकर के देखें, और उसके बाद हम लोग question लगाएंगे, हो जाएगा, लेकिन जहारखंड जोगरफी को आप रट करके नहीं पढ़ सकते हैं, क्योंकि जाकर के playlist में चेक किजिए, आप कभी निरास नहीं होएंगे, और वहाँ से आपका कोई question नहीं चुटेगा, जहारखंड जोगरफी का class आप चैनल के playlist में जाकर के देखें, और उसके PDF को टेलीग्राम चैनल से जोईन करके, टेलीग्राम से जुड करके, वहाँ से डाउनलो करने करा हैगा, उलान से हम लोग कर लेंगे, अभी history कर लिया है, उसके बाद कला संस्कृती आगे हम लोग चलेंगे, लेकिन जहारखंड जोगरफी अभी चल रहा है, तो जाकर के उस प्रकार से पूरा cover किजिए, जल्दी इसको अच्छे से बार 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 रिपीट कर के revision किजिए, और उसके बाद हम लोग question लगाएंगे, और current affairs में दोस्तों, current affairs में क्या है, कि speedy हमने बताया है, कि speedy current affairs, international और national current affairs के लिए speedy चलेगा, और जहारखंड current affairs का एक class, जो एक साल का जहारखंड current affairs से वो डाला गया है, उस परदा publication की book है, उसको अच्छे से याद हो आपका जहारखंड current affairs हो जाएगा, आपके बल सुन लिजेगा, तो आपको पूरा का पूरा याद हो जाएगा, और इसके PDF को डाउनलोड कर लिजेगा, टेलिग्राम चैनल से, तो सुन करके PDF डाउनलोड कर लिजेगा, पूरा जहारखंड current affairs का attention मत लिजेगा, इसके बाद, SPD जो है next month में, next month जो आने वाला है, अप्रिल, तो उसमें जब आएगा SPD, March तक का, March 2022 तक का, तो चैनल पर upload कर दिया जाएगा, SPD को, तो वहाँ से, daily दो घंटा या एक घंटा current affairs पर नहीं देना है, current affairs एक बहुत ही major role play करेगा, आपके examination में, लेकिन इतना नहीं देना है, क्यो आपको पूरा का पूरा याद हो जाएगा, तो ये current affairs का section में, जारखंट current affairs जाएगे, चैनल पर देखे, और अभी नया current affairs जो आया है, भरवरी 2022 तक का, वो जल्दी ही upload होगा, तो बिल्कुल आप निश्चेंत रहें, ये पूरा का पूरा आज का topic था, जिसमें आपको history, ए तो ये पूरा का पूरा आज का schedule था, किस प्रकार से आगे क्या रननीती होगी, जो बच्चे अभी तक कुछ नहीं किये हैं, उसके लिए क्या करना है, अब 60 दिनों में किस प्रकार से हम लोग अपनी तयारी को पेशब करेंगे, उसके लिए मैं जल्दी ही video upload करूँगा, ज खली से मिलते हैं आपके साथ किसी अच्छे से video में.